हेलो दोस्तों, आपके अपने यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम GSB और WMM के बारे में बात करेंगे कि जो हमारा GSB है वो कैसे हम उसको जस्टिफाई करते हैं, उसमें क्या-क्या क्वालिटी होती है और कहाँ पर हमको लगाना है, और जो WMM है उसकी क्या प्रॉपर्टी है और किस जगह जो है वो यूज होता है और दोनों में क्या अंतर है, इन सारे टॉपिक्स पर आज बात करेंगे। दोस्तों, यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि जो हमने बहुत सारे टॉपिक्स पर वीडियो बनाए हैं वो सारे वीडियो आप तक पहुंचते रहे। तो चलिए दोस्तों, हम शुरू करते हैं सबसे पहले GSB से कि GSB होता क्या है, ठीक है। और यदि आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि जो हमने बहुत सारे टॉपिक्स पर वीडियो बनाए हैं और जो बहुत सारे वीडियो बनाने वाले हैं वो सारे वीडियो आप तक पहुँचे और आपको जो है जानकारी मिलते रहे। तो चलिए दोस्तों, हम शुरू करते हैं GSB से कि GSB क्या होता है, इसकी क्या प्रॉपर्टी होती है और कहाँ पर इसको हमको डालने होते हैं। तो GSB का अर्थ होता है दोस्तों ग्रानुलर सब बेस, ठीक है। जैसा कि यहाँ पर लिखा है रेड कलर में GSB ग्रानुलर सब बेस। तो ग्रानुलर सब बेस का ही अर्थ होता है दोस्तों एक बेस तैयार करना। जैसा कि मान के चलिए आपका जो जमीन है वो इस तरह से मान के चलिए ऊपर ऊबड़ खाबड़ है या फिर ऊपर नीचे है या फिर काली मिट्टी है, तो क्या है ऐसे जगह में जो है आपको एक लेबल देना पड़ता है, ठीक है, एक प्रॉपर लेबल देना पड़ता है आपकी ज़मीन को। तो क्या है, एक प्रॉपर लेबल देने के लिए जो है वहाँ पर GSB आपको डालने की ज़रूरत पड़ती है। और लेबल के साथ साथ जो आपका स्टेटा है, जिस ज़मीन मान के चलिए लूज मिट्टी है या फिर काली मिट्टी है, तो क्या है उस ज़मीन को एक हार्ड स्टेटा भी मिल जाता है और साथ ही साथ क्या है वो एक लेबल भी बन जाता है। जब भी हम रोड बनाते हैं तो रोड बनाने के लिए क्या है हमको एक लेबल चाहिए, ऊपर ऊपर नीचे तो बना नहीं सकते हैं ना, तो क्या है एक लेबल भी देता है और लेबल के साथ साथ जो स्टेटा है, जो ज़मीन की मजबूती है, उसको भी वो जो है 20-30% ऑटोमेटिक वो बढ़ा देता है। तो ये होता है GSB का काम, ठीक दोस्तों। हम कहीं पर भी GSB नहीं डाल सकते। यदि पहले से यदि आपका जो ज़मीन है मान के चलिए वो WBM रोड है, तो क्या है वहाँ पर GSB नहीं डाल सकते। जैसा कि मैं इस इमेज में आपको बता रहा हूँ, जैसा कि इस इमेज में आप देख रहे हैं, ये पहले से मान के चलिए WBM रोड बना है, जिसमें क्या है मुरुम भी मिक्स रहता है थोड़ा बहुत, कच्ची रोड जिसको बोलते हैं, तो उसमें क्या है आप GSB नहीं डाल सकते। इस स्थिति में क्या है आपको WMM डालने होते हैं, ठीक है। तो पहले मैं GSB के बारे में बात कर रहा हूँ, इसलिए मैं GSB आपको समझा देता हूँ कि जो GSB है दोस्तों, जो GSB की गिट्टी रहती है वो क्या है एकदम छरछरा रहेगा, मतलब उसमें बॉन्डिंग बिल्कुल भी नहीं रहती। जो आपका GSB रहता है उसमें बड़े-बड़े गिट्टी जो है ज़्यादा रहेंगे और इसके साथ साथ जो आपका जीरा गिट्टी है, जो सिक्स एम एम एग्रीगेट रहता है, जिसको आप लोग जीरा गिट्टी भी बोल देते हैं, तो वो जो जीरा गिट्टी है वो बहुत ज़्यादा मात्रा में रहता है और जो आपका जो GSB है वो एकदम छरछरा रहता है, उसमें किसी भी प्रकार की कोई बॉन्डिंग नहीं रहती और कोई भी उसमें स्ट्रेंथ नहीं देता, ठीक है। अब यदि आप उसको देखकर यदि आप उसको जस्टिफाई कर रहे हैं कि ये GSB है या WMM, तो उसमें की जो खास बात है वो ये है कि इसमें कभी भी डस्ट की मात्रा नहीं रहेगी, रहेगा तो बहुत ही कम डस्ट की मात्रा एक दो परसेंट पाँच परसेंट तक ही रहेगा। और इसका जो गिट्टी है वो एकदम पूरा छरछरा टाइप से रहेगा, ठीक है, क्योंकि इसका काम है सिर्फ एक बेस तैयार करना, ठीक है। जब हम रोड बनाते हैं तो पहले सबसे पहले मुरुम रखते हैं और मुरुम के ऊपर जो सबसे पहला जो लेयर रहता है वो रहता है आपका GSB, ताकि जो GSB है वो क्या है थोड़ा बहुत मुरुम के अंदर भी घुस जाता है, ठीक। जैसे डेढ़ जैसे डेढ़ सौ एम एम हम डाल रहे हैं तो क्या है पच्चीस तीस एम एम जो है वो मुरुम में घुस जाता है और एक लेबल जो है फिर जो उसके ऊपर जो पाँच इंच के लगभग जो बचेगा वो क्या है एक उसको यूनिफॉर्मली एक लेबल देगा और साथ साथ आपके जो स्टेटा है उसको बराबर कर देगा। और उसको उसकी प्रॉपर्टी ये है कि उसमें फोर्टी एम एम गिट्टी रहेगा, ट्वेंटी एम एम भी रहेगा, लेकिन सबसे ज़्यादा जो है आपका सिक्स एम एम रहता है जीरा गिट्टी, और उसमें किसी भी प्रकार की कोई डस्ट नहीं रहता, इसलिए जो है उसमें बिल्कुल भी बॉन्डिंग नहीं आता। तो ये होता है दोस्तों GSB। GSB का मेन काम है एक आपका सरफेस बनाना, ठीक है, और इसका कोई काम नहीं है। इसके बाद होता है दोस्तों आपका WMM, ठीक है। तो जैसे कि इस इमेज में आपको दिख रहा है दिख रहा है तो जो GSB है दोस्तों उससे ये इसकी जो क्वालिटी है ये बहुत ही स्ट्रांग रहती है। ये क्या है, एक तो ये कॉम्पैक्ट रहता है, जैसा आप पीसीसी डालते हैं मान के चलिए, तो जैसा पीसीसी जो है एक कॉम्पैक्ट रहता है उसी प्रकार जो है WMM भी आपका कॉम्पैक्ट रहता है। जब हम WMM डालते हैं और उसके ऊपर जब हम रोलिंग करते हैं, ठीक है, तो रोलिंग के बाद क्या होता है, जो WMM है वो पूरी तरीके से कॉम्पैक्ट हो जाता है और कॉम्पैक्ट होने के बाद जो है ये कभी नहीं उखड़ता। जबकि जो आपका GSB है, GSB क्या है, ऐसे बिछा दिए कितना भी आप रोलिंग करो वो छरछरा रहने के कारण क्या है वो बॉन्ड हो नहीं पाता और जो है वो जब भी गाड़ियाँ चलेगी दो चार महीने तो क्या है वो पूरी तरीके से उखड़ जाता है। आप देखे ही होंगे रोड में जो छरछरापन रहता है, आपका जो गिट्टी बिछाते हैं जब भी आपके अगल बगल में या फिर रोड वोड बनते हैं गाँव वाँव में या फिर शहर में, तो आपने देखा होगा जो गिट्टी बनी रहती है तो छरछरा पर जो गिट्टी रहता है जिसमें गाड़ी चलाते नहीं बनता वो होता है GSB. जबकि जो WMM रहता है उसमें एक बार आपने रोलिंग कर दिया तो वो क्या है पूरी तरीके से वो बॉन्ड हो जाता है। और बॉन्ड होने का ये कारण है कि जब भी हम GSB मंगवाते हैं तो GSB में कम से कम तीस परसेंट जो है डस्ट रहता है।
और जब इसमें पानी हम डालते हैं, ठीक दोस्तों, तो क्या है, जो पानी के साथ जब ये मिक्स होता है, जो डस्ट है तीस परसेंट, तो क्या है वो ऑटोमेटिक वो एक बॉन्ड बना लेता है। इसमें भी फोर्टी एम एम एग्रीगेट रहेगा, ट्वेंटी एम एम भी रहेगा, ठीक है, टेन एम एम भी रहेगा, लेकिन जो छः एम एम जो एग्रीगेट है, जो जीरा गिट्टी, वो जो है बहुत ही कम रहता है। उसी के कारण जो है इसमें किसी भी प्रकार का छरछरापन नहीं रहता, और छरछरापन नहीं रहने के कारण क्या है, ये जो है बॉन्ड बना देता है। और इसमें उस जितना आपका जीरा गिट्टी है उसके जगह इसमें क्या है, डस्ट रहता है। तो क्या है, जब डस्ट उसके साथ बनता है, इसको जो है जैसे हम कंक्रीट को बनाते हैं हमारे बेचिंग प्लांट में, उसी प्रकार से इसको भी प्लांट में ही बनाया जाता है। इसका प्रॉपर ग्रेड लेकर, है ना, इसका रेसिपी लेकर, और क्या है ये अच्छी तरीके से फिर इसको बनाते हैं। और इसको जब बिछाते हैं तो आप इसको पेवर मशीन रहता है, बिछाने के एक मशीन रहता है, और के जो है इसको अच्छी तरह से सरफेस देते हैं। और जब इसके ऊपर रोलिंग होगा तो क्या है, ये पूरी तरीके से एक जो है वो डब्ल्यू एम एम रोड तैयार हो जाता है। यदि जैसे गवर्नमेंट के पास जो है बजट नहीं रहता तो क्या है डब्ल्यू एम एम करके छोड़ देते हैं और उसके ऊपर जो है गाड़ियाँ चलती रहती है। ठीक दोस्तों, आपने देखा ही होगा कई जगह जो है गिट्टी वाली रोड रहती है तो वो जो है GSB नहीं रहता बल्कि वो डब्ल्यू एम एम रहता है जिसके ऊपर गाड़ियाँ चलती है। और वो इसलिए उसके ऊपर चल जाती है क्योंकि वो पूरी तरीके से कम्पैक्ट हो जाता है और उसका जो गिट्टी है वो छरछरापन होके नहीं गिरता या फिर नहीं निकलता, क्योंकि उसमें एक बॉन्ड रहता है। जो डब्ल्यू एम एम है, डब्ल्यू एम एम का जो फुल फॉर्म होता है वो होता है वाटर मेटल या फिर mix macadam. Water metal macadam भी बोल सकते हैं या फिर वाटर मिक्स मेकेडम भी बोल सकते हैं, क्योंकि इसमें पानी रहता है, प्रॉपर मात्रा में पानी रहेगा, डस्ट रहेगा, और जो मेटल जो बड़ी बड़ी जो गिट्टियाँ हैं वो रहती हैं, इसलिए जो है ये कॉम्पैक्शन होता है और क्या है ऑटोमेटिक ये बॉन्ड बना लेता है। इसलिए जो है इसको जो है रोड के ऊपर में डालते हैं ताकि इसके ऊपर जो है सीधी तरीके से सीधा डायरेक्ट जो है गाड़ी चल सके। और जो डब्ल्यू एम एम है दोस्तों, वो कभी भी, ठीक है, जब भी डलेगा वो आपके GSB के ऊपर ही डलेगा। जैसे इस इमेज में आप देख सकते हैं जो काला काला दिख रहा है वो है आपका डब्ल्यू एम एम, और उसके जो नीचे जो गिट्टी गिट्टी दिख रहा है वो है आपका GSB. ठीक दोस्तों, तो डब्ल्यू एम एम जब भी डलेगा वो GSB के ऊपर ही डलेगा। कभी भी जो है आपका जो डब्ल्यू एम एम वो मुरुम के ऊपर डायरेक्ट कभी नहीं डलता। मुरुम के ऊपर जो है जो सबसे पहला लेयर डलता है वो होता है आपका GSB, ठीक है। और GSB के ऊपर जो दूसरा लेयर डलता है वो होता है आपका डब्ल्यू एम एम, ताकि जो डब्ल्यू एम एम है वो जो है आपके रोड को जो है अस्सी परसेंट आपका जो रोड का वर्क है वो कंप्लीट कर देता है। उसके ऊपर जो है सिर्फ डामर चल सकता है डब्ल्यू एम एम के ऊपर, ठीक है दोस्तों, उसके ऊपर और कुछ नहीं लगता। तो जो आपका जो डब्ल्यू एम एम है वो होता है दोस्तों आपका मेन वर्क, ठीक है।
तो ये होता है दोस्तों WMM की क्वालिटी। मतलब WMM जो है हमारा रोड का मेन कंपोनेंट कंपोनेंट्स है। सबसे पहले जो है आपको मुरुम डालना है और मुरुम के ऊपर जो पहला लेयर रहता है वो होता है GSB और GSB के ऊपर और डामर करने से पहले जो लगता है वो होता है आपका WMM। और जो WMM की जो प्रॉपर्टी है आप देखेंगे या फिर किसी पात्र में यदि मान के चलिए आप बर्तन वर्तन में आप WMM को रख दिए और रखने के बाद उसको कॉम्पैक्ट कर दिए तो क्या है पूरी तरीके से वो सेट हो जाता है। तो इसीलिए जो है दोस्तों WMM जो है बहुत महंगा भी रहता है जब GSB की तुलना में। लेकिन कई लोग क्या करते हैं, सरकारी कामों में पैसा वैसा बचाने के लिए ठेकेदार लोग जो है वो GSB लगा देते हैं। और जबकि क्या है, जो रोड का काम कर रहा है उसी आदमी को पता रहता है कि GSB क्या है और WMM क्या है। जबकि दिखने में जो है आपका WMM भी वैसे ही दिखता है और GSB भी वैसे ही दिखता है, दोनों में उतना ज़्यादा अंतर नहीं पता चलता, जो आदमी काम किया है उसी को पता चलता है। ठीक है दोस्तों, तो इतनी हो गई GSB और WMM में अंतर। जो WMM है वो होता है आपका फाइनल वर्क, उसमें बॉन्डिंग स्ट्रेंथ ज़्यादा रहती है, उसमें रोलिंग करने के बाद वो जो है परमानेंट आपका जो रोड है वो तैयार हो जाता है गाड़ी चलने के लायक, डामरीकरण से जस्ट पहले वाला पोजीशन। ठीक है, उसके ऊपर आप कितना भी गाड़ी चलाएं आपका गिट्टी नहीं उखड़ेगा, क्योंकि उसमें डस्ट रहता है, वो बॉन्ड बना लेता है सीमेंट जैसे। ठीक है, जबकि आपका जो GSB है वो पूरा छरछरापन रहता है, उसमें गाड़ियाँ चलने से जो है वो पूरी तरीके से उखड़ते रहता है। ठीक है, आपने देखा ही होगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो कैसा लगा हमको बताइए, लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you.